हेलो फ्रेंज स्वागत है हमारा इस पालमेसी चैनल पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैटन माउंट की यह वीडियो आज इसलिए ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि सैटन माउंट जिस किसी के भी हाथ में काफी प्रॉमिनेंट होता है डेवलप्ड होता है वैसे वेक्ति काफी जजेवल परसन होते हैं दूसरों को जज काफी अच्छे से कर पाते हैं अप काफी सोच समझ के लेते हैं काफी पोटेंसियल होता है उनमें ऐसा सैटन मांट का माने जाता है साथी साथ यह भी मान जाता है कि अगर हथेली में आपका सैटन मांट डेवलप्ड नहीं है और बाकी आपका सभी मांट डेवलप्ड है चुपिटर हो गया अपोलो हो गया मर् मार्स माउंट भी अगर डिवलाप माना गया है लेकिं आपका जो लाइफ चल रहा है वह बैलेंस की नैं सब Efendimiz चल रहा है तो बताता है कि Jupiter mount जादा ना उभर के Saturn mount इसे indicate करती है कि आप जादा ही उठे हैं तो इसे balance करके चलना होगा तो Saturn mount basically हमें judgment सिखाता है हमें अपने life को किस direction में लेके जाना है वो सिखाता है बाकि और भी जो Jupiter mounts हो गया या और भी जो सहतेली में mounts होते हैं उन सब को proper balance कैसे करना है कि यह बिसिकली Saturn mount में पाया जाता है हम एक एक करके हर एक चीज discuss करेंगे हर एक symbols Saturn mount की हर एक sign Trident triangle V symbol circle rectangular हर एक symbol जो Saturn mount में पाया जाती है हम एक एक करके इसे discuss करेंगे और साते साथ हम यह भी देखेंगे कि यहां से कभी-कभी लग लाइन भी निकलके Saturn मांट के तुरब जाती है या फिर कुछ Moon मांट से जेनरेट होके Saturn मांट तक जाती है तो यह सब भी हम आज इस वीडियो में cover करने वाले हैं तो बने रही है अंतिन तक स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गवाए हुए और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो यहां से कुछ निकल कर आती है इससे कहते हैं हम लोग हर्ट लाइन और यहाँ पर इस माउंट को हम लोग बोलते हैं апोलो और इस माउंट को बोलते हैं हम लोग मरक्यरी माउंट तो हम लोग आज इस वीडियो में फोकस करने वाले हैं सबसे पहले इस वीडियो में यह जानेंगे कि आप Saturn quality के person है या नहीं यह पहचानने के लिए कुछ तरीके होते हैं, जैसा कि आपका ये saturn finger जो होता है, काफी बढ़ा होना चाहिए, थोरा long होना चाहिए, ज्जादा थिक नहीं होना चाहिए, ये quality होती है पहचानने की कि ये बन्दा saturn quality का है, दूसरा quality होता है कि आपका जो saturn mount है, कि यह काफी प्रॉमीनेंट होना चाहिए फ्लफी ना चाहिए पोल्शन और होना चाहिए और पिंक इसन कलर होना चाहिए बैवी पिंग कलर का होना चाहिए लाइट पिंग हो गया थोड़ा और साथी साथ यहां पर एक सिंगल वर्टिकल लाइन होना चाहिए स्ट्रेट जो होता है तो ऐसा कुछ सिंबॉल है अगर आपके हाथों में तो आप सैटर्न कॉलिटी के परसन है आपका नेचर पुरा सैटर्न कॉलिटी पर जाता है जिस किसी के भी सनी परवत पर एक सीधी रेका होती है और साथी साथ वो सनी परवत काफी उभरीव होती है डेवलप्ड होती है पिंक हीन कलर होती है तो वैसे नेटीव को हम बोलते हैं कि वो विजडम को एट्रैक्ट करते हैं अकेले रहना वो नेटीव काफी ज़्यादा पसंद करते हैं और ये ऐसे नेटिव जो होते हैं hard working, काफी मेहनत करते हैं, मेहनत करने से कभी पीछे नहीं हरते ऐसे नेटिव और अगर आपके हाथ में triangle का symbol हो गया, या फिर आपका V symbol हो गया, या फिर आपका कुछ delta जासा formation हो रहा है, कुछ इस तरह से, तो ये सब Saturn quality परसन मानी जाती है, और ये सब काफी अच्छी indication होती है, अगर ये Saturn one पर पाई गई है, तो अगर ये तीन चीज या फिर तीनों में से कोई एक चीज भी आपके Saturn में है, तो वैसे native को बताता है कि उनके हाथ में जमीन जायजात से related properties बहुत ही होती है, उनके जीवन में कभी properties की कमी नहीं होती, इसे के साथ साथ हम ये भी चेक करते हैं कि परवत की उचाए भी काफी अच्छी होनी चाहिए, जैसे कुछ इस तरह से Mercury माउंट से होके Apollo माउंट पर जाती है और Saturn माउंट उठती है थोई उपर इस तरह से जाती है और फिर उसके बाद Jupiter माउंट आती है, तो सबसे उची वाली परवत अगर आपके हाथ में है ये Saturn माउंट, तो आपके अंदर Saturn की quality है, ऐसे native को हम बोलते हैं कि balance nature के वो person होते हैं जाड़ा, life को काफी balance लेके चलते हैं, प्रोसेस जो काम करते हैं अपने जीवन में बार-बार चेक करते हैं, rectify करते हैं, क्या गरबर है, क्या गरबर नहीं है, और साथी साथ उस काम में कभी जल्दिवाजी उनका नहीं रहता, डीले करते हैं, सोच समझ के काम करते हैं, decision हमेशा perfect लेते हैं, nature काफी psychological होता है, दूसरों को judge करते हैं ये लोग, और साथी साथ serious भी काफी होते हैं अपने career को लेके, अपने life को लेके, अपने goals को लेके, और आने वाले समय में, इनकी कंदों पर responsibilities भी काफी ज़्यादा होती है, और ऐसे लोग responsibilities लेना काफी ज़्यादा पसंद करते हैं, यदि आपका career line या fate line, या फिर luck line, कुछ यहां से उठके Saturn mount तक जा रही हो, या फिर आपका fate line moon mount से उठके Saturn mount तक जा रही हो, या फिर winners mount से ही fate line generate होके Saturn mount तक जा रही हो, तो ऐसे native को दरसाता है कि आप अपने career के प्रती काफी serious है, life वो काफी serious लेके चलते हैं, क्या सही है, क्या गलत काफी अच्छे से rectify करते हैं, और यदि आपका heart line से निकल के कुछ branches Saturn mount के तरफ जा रही है, तो ऐसे native को दरसाता है कि आप काफी worried रहते हैं, आप अपने relationship को लेके, क्या वो decision सही है या नहीं है, गलत लिया है, या decision सही लिया गया है, ये completely दरसाता है कि heart से आप कितना connected है, soft nature के हैं, क्या नहीं है, क्योंकि आपने decision सही लिया है, relationship को लेके या नहीं लिया है, ये जो line है, ये वही दरसाती है, यदि आपका mind line से निकल के कुछ Saturn mount तक जा रही है, कुछ इस तरह से, कुछ भी branches या off source आपके mind line से निकल के Saturn mount तक जाती है, तरह से नेटिव को दरसाता है, कि आप अपने mind के प्रति, thinking के प्रति, thoughts के प्रति, काफी चिंतित हैं, काफी serious हैं अपने mind को लेके, अपने intelligence को लेके, क्या आपने decision सही लिया है, या गलत लिया है, जो भी काम है, जो आपने mind से related decision लिये हैं, वो ये दरसाती है, और अगर आपका life line से निकल के कुछ off source होती है, ये off source basically हम लोग good indication मानते हैं, किसी के भी अगर off source उसके life में हैं, तो ये इस इस age में उस native के जीवन में upgrades आई है, अगर ये upgrades, ये कुछ इस तरह से touch होके, सेटन मान तक जा रही है, या फिर कुछ इस तरह से ladder का formation बना रही है, तो बताता है, ये hard work के प्रती है, आप काफी ज़्यादा मेहनत किये हैं, अपने life को लेके, अपने goals को लेके, क्योंकि ये ladder का मतलब भी होता है, कि कुछ आपने इस हद तक मेहनत किया, वो तूटा, दुबारा फिर उठे आप, दुबारा मेहनत किये, फिर तूटा, तीसरा वार फिर मेहनत किये, और जिसकी इसी का भी इदम straight line होता है, तो वैसे native को दास आता है, कि मेहनत लगतार continuously किय ले जा रहे हैं, और भगवान का असी बात उपर रहता ही है, अगर Venus Mount से निकल के कुछ line Saturn Mount की तुरफ जा रही है, तो आप अपने जीवन में कितने refined हैं, जो काम करते हैं आप, उससे आप कितना अच्छे से refined करके दूसरों को output दिखा सकते हैं कि लिए, वो basically यही दरसाता है Venus Mount आपका, Venus Mount ये भी दरसाता है कि आप कितने बोल विचार में, कितने sweet हैं, कितने attractive हैं दूसरों के प्रती, ये काम होता है Venus का, Mars Mount का मतलब होता है, आप कितने active हैं, अपने career को लेके, अपने काम को लेके, aggression भी कभी कभी ज़्यादा हो जाता है, अगर Mars Mount में काफी कुछ क्र स्क्रोस वाली रेखाई होती है, और साथी साथ कुछ रेखा Saturn Mount के तरफ जाती है, तो ये aggression का भी indication होता है, और यदि अगर आपके Saturn Mount में कुछ ring जैसे आकरिती बन रही हो, कुछ इस तरह से, तो ये दरसाता है कि आपको Saturn Quality होने से रोक रही है, और साथी साथ ये भी दरसाता है कि आपके दिमाग में जो ideas आते हैं या कुछ thoughts आते हैं, तो वो तुरंत आप jump करते हैं, sudden action लेते हैं, तुरंत होते हैं, तो ये Saturn Quality के person को नहीं मान जाता है, क्योंकि ये ring block करती है Saturn Nature को, और जिस किसी का भी हाथ में Saturn Mount काफी अच्छा होता है, तो वैसे नेटर वो दरसाता है कि उनकी जो साधी होती है, थोरी लेट होती है, क्योंकि वैसे लोग अपने जीवन में हमेशा खोज करते रहते हैं, truth का खोज करते हैं, trust का खोज करते हैं, real person को पहचानते हैं, उनका nature देखते हैं, तब सोच समझ के अच्छे से decision लेते हैं, क्या ये सही है, क्या गलत, correct path चुनते हैं, ये कुछ थी अच्छी चीजे Saturn से related, लेकिन Saturn हमें bad qualities भी देती है, अगर आपके हाथ में एक से अधिक line हो, ये कुछ इस तरह से, और अगर आपका Saturn mount कुछ yellow is color है, तो ऐसा indication हमें palmistry मे bad माना जाता है, अगर आपका एक से अधिक line है, और साती साथ आपका mount जो है yellow in color होता है, तो ऐसे native को दरसाता है कि वो थोड़े depression में ज़्यादा रहते हैं, extremely alone feel करते हैं अपने आपको, और साती साथ अगर family का pressure रहे उपर से, या फिर दोस्तों का pressure रहे, career से related, कुछ success ना मिल रहा हो, suicide करने का भी नियत आ जाती है, क्योंकि Saturn mount सनी ग्रह ही काफी ज़्यादा dangerous होती है, और ऐसे लोग काफी ज़्यादा ही sensitive होते हैं, extremely responsible होते हैं अपने काम को लेके, और कुछ बात कर लो यहाँ पर Saturn से related, अगर ये mount आपका थोड़ा दबावा है, fluffy नहीं है, अंदर गी तरफ है यलो इस color है, या फिर आपका जो mount है, ये कुछ उठ रही है, ये भी उठ रही है, और ये तुरंत sudden नीचे हो गई, फिर ये उठ रही है, तो ये Saturn mount थोड़ा दबा है, weak है, खड़ाब है, तो under developed Saturn mount बोलते हैं, तो ऐसे native को दर साता है, थोड़े optimistic approach होता है इनके जीवन में, या फिर कुछ miss जैसा सोक, miss जैसे indication बन रही हो, या फिर कुछ horizontal lines हो, कुछ इस तरह से, ऐसा, या फिर कुछ क्रिस क्रोस हो, कुछ इस तरह से कुछ ज़्यादा ही क्रिस क्रोस कटी भी हो, तो ऐसे indication काफी खराम मानी जाती है, वैसे लोग काफी depression में होते हैं, responsibility इनके कंधे ज़्यादा होती है, pressure ज़्यादा लेते हैं, और यह ज़्यादा pressure होने के का जहल नहीं पाते, तो अन्तिम decision इनका हो जाता है, अकेला रहना, दूर हटना family से, और कुछ ज़्यादा pressure होती है, तो suicide का भी case ज़्यादा होने का chances होता है, इसलिए बाबर बोला जाता है, कि Saturn mount को आप हमेशा balance लेके चले, क्योंकि Saturn mount अगर आपके हाथ में काफी अच्छी है, तो आपका जितना भी mount है, काफी balance होके चलेगी, अगर Saturn mount weak है, तो आपका जितना भी mount है, unbalanced रहेगी, जैसे आपका Jupiter mount काफी strong हो गया है, और Venus mount weak है, तो Jupiter mount अगर strong हो गया है, तो आप ambitious है अपने life में, implement भी कर पा रहे हैं, लेकिन दूसरों को पती attract नहीं कर पा रहे हैं, refine नहीं कर पा रहे हैं, उस काम को, अगर इसी तरह से अगर आपका Mercury mount weak है, Apollo mount अच्छा है, तो name or fame मिलेगी Apollo mount में, लेकिन Mercury mount अगर आप business कर रहे हैं, या कुछ काम कर रहे हैं, उसमें घाटा हो सकता है उसी तरह से अगर आपका Mercury अच्छा है, Apollo week है, तो name or fame नहीं मिलेगी, लेकिन business जो कर रहे हैं, वो काफी अच्छा होगा, तो इन सब को सुधारता है आपका Saturn mount, Saturn mount पे काफी focus करना पड़ता है हमें, और साथी साथ numerology के basis पे अगर बात करूं तो date 8, 17 और 26 में जो born हुए हैं, कोई भी मन्त रहे, कोई भी year रहे, लेकिन date जो होगी 8, 17 या 26, वैसे native को basically मान जाता है कि वो Saturn nature के होते हैं, वो confirm करने के लिए आप अपने हाथ में चेक कर लें, जैसे कि मैं इस वीडियो में बताया वा हूँ कि आपका Saturn अच्छा है या बुरा है, जिस किसी का भी Saturn बुरा ह होता है, सनी का दोस्त लगता है, तो Saturn को सुधारी भी जाती है, बहुत सारे remedies होती है, तो friends ये कुछ थी Saturn months related कुछ बाते, आसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो आप इसे like करे, subscribe करे, अपने friends में share करे, और अगर आप भी चाहते हैं, अपन ये consultant paid है, तो तब तो के लिए, good bye